दोस्तों, एक बार रवींद्रनाथ टैगोर ने कहा था कि यदि भारत को जानना चाहते हो तो स्वामी विवेकानंद को पढ़ो। कल उनकी जन्म जयंती है। आज हम जानेंगे उन छह महत्वपूर्ण अमूल्य बातों के बारे में, कामों के बारे में जो स्वामी विवेकानंद ने किए, जिनसे भारत भारत बना। दोस्तों, स्वामी विवेकानंद एक संत ही नहीं थे, वो एक दार्शनिक थे, वो एक मनीषी थे, वो एक विचारक थे, वो एक लेखक थे, वो व्यवहारिक वेदांत के पुरोधा थे, वो एक समाज सुधारक थे। जितने भी विशेषण उनके साथ जोड़े जाएं उतने ही कम दिखते हैं। वो एक ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने भारतीय दर्शन, भारतीय अध्यात्म और भारतीय संस्कृति को दुनिया के साथ परिचित कराया। दोस्तों, भारत का पुनर्निर्माण करने में, भारतीय अध्यात्म और संस्कृति को पुनर्व्याख्यात करने में उनकी एक अहम भूमिका रही। जब वो पैदा हुए 12 जनवरी अठारह में, तब देश गुलाम था। मात्र 30 वर्ष की आयु के अंदर पूरी दुनिया के अंदर सनातन धर्म का डंका बजाने वाले वो सन्यासी, वो पुरोधा स्वामी विवेकानंद के नाम से विख्यात हुए। उनके बचपन का नाम नरेंद्र था। उनके गुरु थे रामकृष्ण परमहंस, जो काली मठ के संस्थापक थे। दोस्तों, स्वामी विवेकानंद अठारह सौ तिरानवे में शिकागो गए। वहां पर उन्होंने सर्वधर्म महासभा के अंदर भारत का प्रतिनिधित्व किया। भारत के धर्म को, भारत के दर्शन को, भारत की आध्यात्मिकता को नए सिरे से दुनिया के सामने लाने का महती काम किया। जैसे भगीरथ ने भारत में गंगा को लाने का काम किया था, वैसे ही स्वामी विवेकानंद ने भारतीय धर्म, संस्कृति, अध्यात्म को पुनर्जागृत करने का काम किया। यूरोप के, पश्चिम के, अमेरिका के देशों को इससे परिचित कराने का बहुत बड़ा काम किया। दोस्तों, वो क्या-क्या छह महत्वपूर्ण अमूल्य योगदान हैं जो स्वामी विवेकानंद ने दिए, आज हम उन्हीं के बारे में चर्चा करेंगे। पहला योगदान, भारतीय दर्शन का विश्व के साथ परिचय। दोस्तों, स्वामी विवेकानंद से पहले हमारे बारे में लोगों की अवधारणा एक ऐसे देश की थी जो सपेरों का देश था। यहाँ की रूढ़ियां, यहाँ की परंपराएं उन्हें ऐसे लगती थी जैसे सदियों पुराना पिछड़ा हुआ भारत आज भी जीवित है। इस सारी मान्यताओं को, धारणाओं को खत्म करने का काम सबसे पहले जिस सन्यासी ने किया वो थे स्वामी विवेकानंद। जब 30 साल की उम्र में उन्होंने शिकागो की धर्म संसद के अंदर अपने पैर जमाए, उन्हें मात्र दो मिनट का समय मिला था। अपने उद्बोधन में जब उन्होंने शुरुआत की, अमेरिकन बहनों और भाइयों, तो चारों तरफ तालियों की गूंज बज उठी। और एक महीने तक जब तक वो धर्म संसद चली पूरे अमेरिका के अंदर और अखबारों के माध्यम से पूरे विश्व के अंदर स्वामी विवेकानंद का ही वर्चस्व रहा। उन्होंने भारतीय धर्म को एक ऐसे मुहाने पर लाकर खड़ा कर दिया जिसे आज हमें कहते हुए बड़ा फक्र होता है और अपने पर गुमान होता है कि हम भारत के अंदर पैदा हुए हैं। ये सारा का सारा श्रेय जाता है स्वामी विवेकानंद को, उस संन्यासी को जिसने सबसे पहले भारतीय धर्म दर्शन की एक ऐसी अवधारणा लोगों के सामने रखी जो सर्वोत्तम और सर्वश्रेष्ठ है। दूसरा, आधुनिक भारत के पुनर्निर्माण की आधारशिला। दोस्तों, जब स्वामी रामकृष्ण परमहंस का देहावसान हुआ, उसके बाद स्वामी विवेकानंद निकल पड़े भारत उपमहाद्वीप की यात्रा पर। उन्होंने अपने पंजों से पूरा भारत नापा। उन्होंने जाना लोगों का दुख क्या होता है, उनका दर्द क्या होता है, उनकी तकलीफ क्या होती है। पूरे भारत के अंदर उन्होंने पैदल यात्रा की। लगभग तीन चार साल यात्राएँ करने के बाद उन्हें समझ आया कि एक्चुअल में भारत बनता कैसे है, भारत की सभ्यता क्या है, भारत की संस्कृति क्या है, भारत को बनाने वाले कारक क्या क्या हैं। भारत के लोगों की जब उन्होंने गरीबी देखी, उनका दोहन देखा, तो उनका मन पसीज गया। तो उन्होंने अपना पूरा का पूरा जीवन निछावर कर दिया इस अपेक्षा के साथ, मेरा जन्म लोगों की दुख तकलीफ दूर करने के लिए हुआ है, कंदराओं में पूजा पाठ भक्ति योग करने के लिए नहीं। मेरा सारा का सारा जीवन, ये जो तैंतीस करोड़ लोग हैं भारत के, ये देवता स्वरूप हैं। मैं मंदिरों से तथाकथित भगवानों की मूर्ति को निकालकर इन तैंतीस करोड़ हिंदुओं को, भारतीयों को उन मंदिरों में लगा दूँगा और इनकी सेवा करना ही मेरा आजीवन धर्म रहेगा। तो इस तरह की सोच वाला व्यक्ति भारत को उस समय मिला जब भारत स्वतंत्रता की बेड़ियों में जकड़ा हुआ था और गरीबी, लाचारी, कुपोषण, अशिक्षा जैसी महामारियों से ग्रस्त था। दोस्तों, भारत का पुनर्निर्माण वही व्यक्ति कर सकता है जिसे भारत के बारे में पता हो, जो भारत को अंदर तक जानता हो। ये काम स्वामी विवेकानंद ने किया। उन्होंने भारत की नब्ज को समझा, भारत की रुग्णता को जाना और ऐसे उपाय सुझाए जिससे भारत एक शानदार सशक्त देश बन सकता है, अपनी समृद्धि यौवन को दोबारा प्राप्त कर सकता है। तीसरा योगदान, युवा संभावनाओं एवं शक्ति का पुंज। दोस्तों, स्वामी विवेकानंद खुद एक युवा थे। मात्र उनतालीस साल की उम्र के अंदर वो इतने बड़े-बड़े काम कर गए जिसके बारे में सोचना, कल्पना करना भी असंभव और मुश्किल लगता है। दोस्तों, स्वामी विवेकानंद हमेशा कहा करते थे, तुम मुझे सौ युवक दो, मैं इस देश का नक्शा और भविष्य बदल दूँगा। एक बार वो विश्राम कर रहे थे तो एक युवक उनके पास आया। युवक बोला, आपके बारे में बहुत सुना है, मैंने बड़ा परिश्रम किया है, लेकिन मैं सफल नहीं हो पाया। स्वामी विवेकानंद बोले कि ये मेरा पालतू कुत्ता है, तुम इसे घुमाकर लाओ, फिर मैं तुम्हें बताता हूँ कि तुम सफल क्यों नहीं हुए। जब वो व्यक्ति, वो युवक उस कुत्ते को घुमाकर वापस आया तो अब स्वामी विवेकानंद बोले, ये कुत्ता बड़ा थका थका लग रहा है, ये कुत्ता बड़ा हाफा हुआ लग रहा है, लेकिन तुम बिल्कुल ठीक हो, इसका कारण क्या है? वो व्यक्ति बोला, महाराज, जब मैं रास्ते पर इसे घुमा रहा था तो ये कुत्ता इधर उधर मुँह मार रहा था, कभी इधर जाता कभी उधर जाता, कभी मेरी पकड़ से छूटने की कोशिश करता, और जबकि मैं सीधा चला जा रहा था, इसी कारण से ये कुत्ता थका हुआ लगता है। स्वामी विवेकानंद बोले, तुमने अपने प्रश्न का उत्तर स्वयं दे दिया है। दोस्त, जब कोई व्यक्ति अपनी दिशा से भटक जाता है, इधर उधर घूमने लगता है, अपने लक्ष्य की तरफ केंद्रित नहीं रहता, तो वो सफल कैसे होगा? यदि तुम जीवन में सफल होना चाहते हो तो एकाग्र हो जाओ, एक लक्ष्य पर ध्यान लगाओ और अपना पूरा जीवन उस लक्ष्य के लिए आहूत कर दो। तो दोस्तों, युवाओं के अंदर संभावनाओं की शक्ति को देखना और युवाओं के जरिए भारत को एक दोबारा से महान देश बनाने का उनके मन में जो सपना था वो हालाँकि पूरा नहीं हो पाया, लेकिन वो युवाओं के अंदर एक शक्ति और संभावनाओं का पुंज देखते थे। चौथा योगदान, महिलाओं की स्वतंत्रता एवं सशक्तिकरण के पक्षधर। दोस्तों, आज हम महिलाओं की स्वतंत्रता की बात करते हैं, आज हम उनकी सशक्तिकरण की बात करते हैं, लेकिन आज से लगभग 130-40 साल पहले इस सन्यासी ने महिलाओं की स्वतंत्रता और सशक्तिकरण के बारे में एक नींव डाल दी थी। इस देश के अंदर सर्वप्रथम जिन लोगों ने महिलाओं की स्वतंत्रता के बारे में सोचा, उनके सशक्तिकरण के बारे में सोचा, उनमें स्वामी विवेकानंद एक थे। वो महिलाओं की शिक्षा के पक्षधर थे। वो महिलाओं को पुरुषों के साथ कंधे से कंधा मिला के चलने की प्रेरणा देते थे, जिससे देश तेजी से अपने रास्ते पर अग्रसर हो सके और भारत को महान देश बनाने में जल्द से जल्द कामयाबी मिल सके। नंबर पांच, जातिवाद और अस्पृश्यता के मुखर विरोधी। दोस्तों, इस देश का सबसे बड़ा नुकसान पुरोहितवाद, धार्मिक आडंबर और रूढ़ियों ने किया है। यदि देश इन समस्याओं से पहले ही निजात हो जाता तो हम दोबारा से सोने की चिड़िया होते, पूरे विश्व के अंदर हम सबसे सर्वोपरि देश होते। तो दोस्तों, स्वामी विवेकानंद पुरोहितवाद और धार्मिक आडंबरों के विरुद्ध थे। उन्होंने देश के अंदर एक ऐसा माहौल बनाने का प्रयास किया जिसके अंदर जातिवाद ना हो, जिसके अंदर छुआछूत ना हो, जिसके अंदर अस्पृश्यता ना हो। वो रंग भेद के खिलाफ थे, वो जातिवाद के खिलाफ थे। तो दोस्तों, एक बहुत बड़ा योगदान स्वामी विवेकानंद ने अपने भाषणों के जरिए और अपने कामों के जरिए छुआछूत को मिटाने का किया। और छठा योगदान, शिक्षा परिवर्तन का सशक्त हथियार। दोस्तों, स्वामी विवेकानंद मैकाले शिक्षा पद्धति के बिल्कुल खिलाफ थे, उसके मुखर विरोधी थे। वो कहते थे, यदि शिक्षा मनुष्य को संघर्ष करना ना सिखाए, यदि शिक्षा चरित्र का निर्माण ना करे, यदि शिक्षा आपके अंदर शेर जैसी ताकत ना भर दे, और यदि शिक्षा आपके अंदर सेवा की भावना पैदा ना करे, तो शिक्षा किसी काम की नहीं। वो सैद्धांतिक शिक्षा के पक्ष में नहीं, वो व्यवहारिक शिक्षा के पक्ष में थे। वो ऐसी शिक्षा पद्धति चाहते थे जो लौकिक और पारलौकिक रूप से आपको तैयार कर सके। शिक्षा मात्र सूचना को दिमाग में भरना नहीं है। यदि ऐसा होता तो विश्व के सभी पुस्तकालय सबसे बड़े ऋषि होते। दोस्तों, शिक्षा की ऐसी अवधारणा स्वामी विवेकानंद ही दे सकते थे। उन्होंने समाज के अंदर ऐसी शिक्षा व्यवस्था लाने का प्रयास किया जिससे हम अपने आने वाली पीढ़ी को एक समूचा मानव बना सकें, एक ऐसा मानव बना सकें जो सर्वांगीण विकास के लिए प्रेरणा स्रोत बने। दोस्तों, स्वामी विवेकानंद कहते थे कि विदेशों में भौतिक समृद्धि तो अवश्य है, जिसकी भारत को जरूरत भी है, लेकिन विदेशी भी हमारे से बहुत कुछ ले सकते हैं। भारत का अध्यात्म विदेशों के लिए बहुत बड़ी जरूरत बनेगी और आने वाला समय ऐसा होगा जब संस्कृतियों का आपस में इस तरह से मेल होगा, पश्चिम से भारत गरीबी दूर करने के लिए पैसा लेगा और पूर्व से पश्चिम भारत का अध्यात्म लेंगे और संस्कृतियों का ये विलय एक नए विश्व को पैदा करेगा, विश्व के अंदर शांति पैदा करेगा, विश्व बंधुत्व की नई संकल्पना को जन्म देगा। दोस्तों, स्वामी विवेकानंद का जीवन ऐसे संस्मरणों से भरा पड़ा है जो हमें हर पग पर राह दिखा सकता है। दोस्तों, ये थे वो छह अमूल्य योगदान जो स्वामी विवेकानंद के जीवन से हम ले सकते हैं। वैसे तो उनका पूरा जीवन ही ऐसे संस्मरणों से भरा है जो मानव निर्माण में सहायक हो सकते हैं। दोस्तों, कल 12 जनवरी पर उनकी जन्म जयंती है और इस दिन को राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में मनाया जाता है। और मैं अपनी वाणी को एक कविता के माध्यम से विराम दूंगा। विवेकानंद, वेदांत की अलख जगाने, खोया सम्मान वापस पाने, भारत को विश्व गुरु बनाने विवेकानंद अवतार हुआ। मानवता का अर्थ बताने, धर्म का मतलब समझाने, अध्यात्म आलोक फैलाने विवेकानंद अवतार हुआ। धर्म संसद में पांव जमाने, अंगद सा लोहा मनवाने, शुद्ध धर्म सबको सिखाने विवेकानंद अवतार हुआ। पूर्व पश्चिम का भेद मिटाने, एक आदर्श संवाद बिठाने सनातन धर्म फिर से लाने विवेकानंद अवतार हुआ। माता पिता सम्मान बढ़ाने, गुरुओं की महिमा गाने, नर सेवा का पाठ पढ़ाने विवेकानंद अवतार हुआ। नर सेवा पाठ पढ़ाने विवेकानंद अवतार हुआ। दोस्तों, भगवान कृष्ण ने गीता में कहा था, यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत अभ्युत्थानम अधर्मस्य तदात्मानम सृजाम्यहम। हे अर्जुन, जब जब धर्म की हानि होती है और अधर्म का प्रचार होता है, तब तब दुष्टों का विनाश करने के लिए और साधुओं की रक्षा करने के लिए मैं जन्म लेता हूं। तो कल के दिन ही अठारह में स्वामी विवेकानंद का जन्म हुआ था अवतार के रूप में। दोस्तों, हम इस दिन को बड़े जोश और उमंग के साथ मनाएं, इसी आशा के साथ नमस्कार।